हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investing विद Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट में। इस वीडियो में हम आज बात करने वाले हैं Fineotex केमिकल की, जो स्टॉक कुछ टाइम पहले चार सौ रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा था और आज वही स्टॉक ढाई सौ रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। ऊपरी स्तर से काफी करेक्शन जो है Fineotex केमिकल में ऑलरेडी हो भी चुकी है और ऐसे में अब अनुमान क्या किए जा रहे हैं कि क्वार्टर फोर के बाद यहाँ पे कैसा कुछ एक्सपेक्टेशंस जो है Fineotex केमिकल से किए जा सकते हैं। और ऐसे में एक बहुत ही बड़ा अपडेट भी Fineotex केमिकल के रिगार्डिंग देखने को मिल रहा है। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लें ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड हो आप लोगों तक तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाए। तो Fineotex केमिकल की अगर मैं बात करूं तो आज के दिन में देखिए यहाँ पे ऑलमोस्ट जो है एक रुपये चालीस पैसे की बढ़त जो है आज के दिन में देखने को मिली और दो सौ पैंतालीस रुपये तीस पैसे के पास जाके स्टॉक ने अपनी क्लोजिंग दी है, जहां प्रीवियस क्लोजिंग दो सौ तैंतालीस रुपए पे थी। निफ्टी की अगर मैं आज के दिन की बात करूं तो निफ्टी जो है पूरा दिन हमें करेक्शन में ही देखने को मिला। At end of the day जहां एक बार डेढ़ बजे के आसपास जो है मार्केट ने रिकवरी दिखाई थी, लेकिन उसके बाद से रिट्रेसमेंट हुई और स्टॉक मार्केट के अंदर करेक्शन दोबारा से हमें देखने को मिल चुकी है। लेकिन Fineotex केमिकल जो है पूरा दिन आज के दिन हमें कंसोलिडेट होते हुए देखने को मिला। पांच दिन की अगर मैं बात करूं तो दो परसेंट के आसपास की करेक्शन जो है Fineotex केमिकल में रही और एक महीने के अंदर बारह परसेंट के आसपास के रिटर्न, यानी कि ऑलमोस्ट दो सौ बीस रुपए के आसपास स्टॉक पहुंच चुका था आज से ऑलमोस्ट एक महीने पहले, और वहां से अच्छी खासी शॉर्ट टर्म रिकवरी जो है Fineotex केमिकल में आप लोग देख भी सकते हैं। छह महीने की बात करूं तो ऊपरी स्तर से स्टॉक अच्छा खासा करेक्ट हुआ है, अभी भी ऑलमोस्ट अड़तीस परसेंट के आसपास की करेक्शन है। चार सौ रुपए जो मैं कह रहा था कि चार सौ रुपए से स्टॉक सीधा दो सौ रुपए की रेंज में आया था, पचास परसेंट के आसपास की करेक्शन थी। लेकिन कंपनी थोड़ी सी रिस्की भी है क्योंकि एक तो एक स्मॉल कैप कंपनी है और ऐसे में रिकवरी जब तक ऐसे स्टॉक्स में नहीं देख, क्योंकि पिछला जो डाटा है वो मैं आपको अगर दिखाऊं, देखिए पांच साल का डाटा है, एक सौ सत्तानवे परसेंट के रिटर्न है। यहां से क्या कमाल की तेजी थी, कोविड के बाद से स्टॉक सीधा चार सौ रुपए की रेंज में गया और ऑलमोस्ट एक साल के अंदर इसने दो सौ परसेंट से ऊपर के रिटर्न्स इन्वेस्टर्स को बना के भी दिए और उसके बाद से रिट्रेसमेंट हुई, स्टॉक में करेक्शन रही और ऐसे में स्टॉक दोबारा से रिकवरी के मूड में भी आ चुका है। अपडेट की अगर मैं बात करूं तो देखिए ace investors Ashish Kacholia raise stake in this speciality chemical stock do you own, यानी कि आशीष कचोलिया जो है एक बहुत बड़े इन्वेस्टर हैं और उन्होंने यहाँ पे केमिकल सेक्टर के शेयर के अंदर जो अपना स्टेक इंक्रीज कर दिया Fineotex केमिकल के अंदर। Fineotex Chemical is a small cap company recorded a market cap of two thousand seven hundred one crore during closing today. The company produces specialty chemicals और over four fifty specialty chemicals जो है कंपनी हमें बनाती हुई नजर आ रही है। और ऐसे में आशीष कचोलिया जो है has increased his stake in the firm by zero point two percent according to the company's share holding pattern for the quarter from January to March और क्वार्टर फोर। क्वार्टर फोर के अंदर पॉइंट टू परसेंट स्टेक जो है यहाँ पे आशीष कचोलिया ने Fineotex केमिकल के अंदर इंक्रीज कर दिया है। कंपनी लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न्स दे सकती है। ये एक रिस्की स्टॉक तो मैं कहूंगा, लेकिन रिस्क जो देते हैं, जिन स्टॉक्स के अंदर रिस्क होता है वो ही आपको काफी बढ़िया रिटर्न्स बनाने की क्षमता भी प्रदान करते हैं। और ऐसे में Fineotex केमिकल कहीं ना कहीं आपको आज के दिन दो सौ पैंतालीस रुपए में जो क्लोजिंग हुई है वो शॉर्ट टर्म में हुई है, क्योंकि ऊपरी स्तर से काफी करेक्ट हो चुका है और इस लेवल पे खरीदारी भी जो है Fineotex केमिकल में आप जरूर करके रख सकते हैं।
आज के अगर मैं वॉल्यूम की बात करूँ तो ऑलमोस्ट वन लाख के आसपास का वॉल्यूम जो है Fineotex केमिकल में आज के दिन हमें देखने को मिल चुका है। और अगर आप बैंक निफ्टी निफ्टी के अंदर ट्रेडिंग करते हैं, ट्रेडिंग को सीखना चाहते हैं, फ्री कॉल्स के जरिए एक अर्निंग अपनी साइड इनकम के तौर पे करना चाहते हैं, एक से दो कॉल फ्री की आपको बैंक निफ्टी की मिलेंगी। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम ग्रुप का, जिसपे आपको डेली कॉल्स मिलती हैं और यहाँ पे हर रोज आपको अच्छे खासे प्रॉफिट्स के साथ में अपनी क्लोजिंग दी जाती है। टारगेट, स्टॉप लॉस सब प्रोवाइड किया जाता है और आपको साथ ही साथ में लाइव मार्केट सपोर्ट भी प्रोवाइड मैं करता हूं। उसका लिंक आपको Telegram Channel का वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं इस कंपनी के टेक्निकल चार्ट की। तो टेक्निकल चार्ट के हिसाब से अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पे टेक्निकल चार्ट क्या कुछ कहता है। ये देखिए टेक्निकल चार्ट है। अब ये जो लेवल है, ये जो लेवल है 275 से 250 की रेंज का जो ये लेवल है, ये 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 यहाँ पे एक सपोर्ट बनता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ पे कंपनी ये पहले सपोर्ट लिया था, तेजी आई थी, वहां से जो है गिरावट स्टॉक में रही और यहाँ पे दोबारा से आके हमें सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ से अगर क्वार्टर फोर के अंदर यहाँ पे नतीजे अच्छे रहे तो हमें ये स्टॉक दोबारा से बूम करते हुए भी नजर आ सकता है। कंपनी काफी, मैं कहूंगा कि एक स्पेशलिटी केमिकल्स के अंदर एक अच्छी कंपनी उभर कर आती हुई देखने को मिल रही है और ऐसे में क्वार्टर फोर के अंदर अगर मुनाफा अच्छा खासा देती है कंपनी तो लॉन्ग टर्म में काफी अच्छे रिटर्न्स जो हैं Fineotex केमिकल भी बनाकर दे सकती है। इस कंपनी का अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन देखेंगे तो 2722 करोड़ का है, 31% के आसपास का रिटर्न ऑन कैपिटल है, रिटर्न ऑन इक्विटी 23%, फेस वैल्यू स्टॉक की दो रुपए के आसपास की है। और अगर बात करें कंपनी के देखिए क्वार्टरली रिजल्ट्स की तो दिसंबर क्वार्टर के अंदर जो नंबर्स आए थे 29 करोड़ के आसपास का ऑपरेटिंग प्रॉफिट रहा था, जो कि अभी तक किसी भी क्वार्टर के अंदर हमें Fineotex केमिकल का नहीं देखने को मिल चुका है। अब बात कर लेते हैं कि कंपनी के अंदर प्रमोटर्स का स्टेक कितना है। प्रमोटर्स का स्टेक 65% है, मार्च क्वार्टर के अंदर इंक्रीज हुआ है। एफआई का स्टेक 0.71 है और यहाँ पे पब्लिक का स्टेक हमें थोड़ा सा डिक्रीज होता हुआ देखने को मिल चुका है। क्वार्टर फोर के नंबर्स का इंतजार है, कैसे कुछ नंबर्स कंपनी पेश करती है उसका अपडेट मैं आप लोगों तक पहुंचाता रहूंगा।